Hello welcome to my friends and my dear student. तो आपको पता चल ही गया है कि आज हम क्या बताने वाले हैं। तो आपको पता है कि हम बहुलक आज बताने वाले हैं। बहुलक क्या होता है कि आपको वैसे बहुलक लाइनों में होता है, जो बहुत सारे यूज होते हैं वो बहुलक होता है। लेकिन इसमें क्या करना है, सारणी में हमें देखना है, जैसे कि पाँच से लेकर के पंद्रह के बीच में रोगियों की संख्या छः है, ठीक है। तो रोगियों की संख्या कितनी है, छः है। तो अगर इसमें हम देखते हैं तो बहुलक मतलब बहुत रोगी किसमें है, देखेंगे तो पता चलेगा कि इसमें बहुत सारे रोगी किसमें है। देखिए पाँच से लेकर के पंद्रह वाली कंडीशन में देखते हैं, चाहे इसमें आप देखें पाँच से पंद्रह वाले के बीच में कितना रोगी संख्या छः है, है कि नहीं, छः है। लेकिन अगर इसमें और भी देखते हैं पंद्रह से पच्चीस के बीच में रोगियों की संख्या कितनी है, ग्यारह है। और पच्चीस से पैंतीस के बीच में रोगियों की संख्या कितनी है, इक्कीस है। और पैंतीस से पैंतालीस के बीच में तेईस है। और इसी तरह इसमें चौदह है, इसमें पाँच है। तो देखते हैं अधिक मरीज किसमें है, अधिक रोगी किसमें है बीमार। तो हमें पता चल रहा है कि ये तेईस मरीज जो है सबसे अधिक है। और इसमें इसका जो आयु, इसमें मतलब आयु कितनी आ रही है वर्षों में, पैंतीस से लेकर पैंतालीस बीच वाले, ये वाले कंडीशन वाले जो आदमी हैं, जो पेशेंट हैं पैंतीस से लेकर पैंतालीस उम्र के, वो तेईस हैं, मतलब अधिक हैं। सबसे ज़्यादा बीमार कौन से हैं, तेईस पैंतीस से लेकर के पैंतालीस साल के जो युवक हैं या जो भी पुरुष हैं, स्त्री हैं, जो कुछ भी हैं, मतलब पैंतीस से लेकर पैंतालीस वाले जो पर्सन हैं वो अधिक बीमार हैं, तेईस लोग बीमार हैं। लेकिन यहाँ पर जो ये पाँच उम्र के हैं, पंद्रह उम्र के हैं, वो तो छः ही बीमार हैं यहाँ पर। तो जो अधिक होता है, अधिक मतलब बहुलक मतलब बहुत हो, वही बहुलक होता है। तो यहाँ से हमें पता चल जाएगा। लेकिन इसको हम बताने से पहले चलते हैं कुछ और चीज़ बता देते हैं। तो मैं यही बताने चल रहा हूँ, मैं संतोष कुमार पटेल और आप देख रहे हैं TECHNO plus सीरीज पर, जिस पर हम टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो और highschool की जो भी मैथ में जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएंगे, मतलब जो पाँच नंबर, आठ नंबर, जो छः नंबर, तीन नंबर, बड़े बड़े क्वेश्चन आते हैं, मैं सबको बारी बारी से हल करवा रहा हूँ। हमारे चैनल से जुड़ जाइए और आपको अच्छा लाभ मिलेगा। वैसे पिछली वीडियो जरूर देख लीजिएगा, अगर आप देखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन है, अपनी दस की प्लेलिस्ट चेक करिए, आपको हंड्रेड परसेंट बहुत अच्छा क्वेश्चन मिलेगा। और चैनल से अगर जुड़ ही जाते हैं तो अभी जो दस पंद्रह बीस दिन जो भी बच रहे हैं ना, उसमें अच्छे इतने अच्छे अच्छे क्वेश्चन दे दूँगा आपकी हंड्रेड परसेंट सभी परीक्षाओं में, सभी मतलब सभी विषय में आप निकाल लेंगे। ओके, चलिए ठीक है, जुड़ जाते हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो आपको क्या करना है, अभी बढ़िया देख लेना है, कमेंट तो लास्ट में कर ही देना है। चलिए देखिए क्या है कि आपको जो पेपर मिलेगा तो ऐसे लिखा रहेगा, निम्नलिखित सारणी किसी अस्पताल में एक विशेष वर्ष में भर्ती हुई रोगियों की संख्या का, रोगियों की आयु को दर्शाती है, मतलब ये आयु है रोगियों की और ये उनकी संख्याएं हैं। तो इस सारणी को क्या करना है, इसका बहुलक निकालना है। बहुलक इस सारणी को आप इस तरीके से बनाएंगे, देखिए मैं बना रहा हूँ, ये इस तरीके से बनाइएगा इसको आप, ऐसा जो इस तरीके साड़ी, इसको आप इस तरीके से खड़े तरीके खड़े खड़े बना लीजिएगा, ठीक है। खड़ी खड़ी साड़ी हमने बना ली है, ठीक है। अच्छा, खड़ी खड़ी साड़ी हमने बना ली है, तो अब इसमें देखते हैं कैसे इसको लगाना है। इसको लगाना है तो हम कैसे बताते हैं, देखिए तो इसमें हमें सबसे पहले भी जो बोला पिछले थोड़ी देर पहले बोला ना कि सबसे अधिक मरीज किसमें बीमार है, ये है। तो हमें इसमें तीन चार चीज़ें ढूंढना होता है। देखिए आप साठ का सोचे देहाती भाषा में या सही से अपनी भाषा में समझिए क्या क्या चीज़ें हमें ढूंढना है। जो हमें मतलब मिल जाता है देखने पर कि मतलब संख्या, क्या संख्या मतलब बारंबारता जिसको बोलते हैं, अधिक किसमें किसकी बारंबारता अधिक है, इसको हम बारंबारता नाम दे सकते हैं। इसको हम क्या नाम नाम दे सकते हैं, बारंबारता। तो ये एफ का मतलब बारंबारता, तो बारंबारता मतलब हमारी अधिक, जो बारंबारता किसकी अधिक है, एफ। तो देखते हैं तेईस है, क्या तेईस ही अधिक है। एक बात आप सोचिए कि अब इसमें हम एफ लिख दिए हैं, लेकिन आपको पता होगा कि एफ वन होता है, एफ जीरो होता है, एफ टू होता है। तो अब हम बताते हैं एफ वन आखिर कौन सा होता है। देखिए आपको पता होगा कि कभी भी यक्स लिखते हैं, यक्स लिखते हैं ना, हाँ बोलिए लिखते हैं, लिखते तो हैं यक्स, यक्स लिखते हो तो कभी उसमें देखिए यहाँ पर घात एक वन लिखी रहती है, नहीं लिखी रहती है ना, नहीं लिखी रहती है। यहाँ पर वन रहता है या लिखा रहता है, नहीं लिखा रहता है। तो क्या करना है, जब कोई भी चीज़ अकेल अकेली रहती है तो वन उसमें नहीं लिखा रहता है, पर वन हमें मानते हैं। मतलब हम यहाँ पर एफ निकाल रहे हैं तो इसका मतलब एफ वन निकाल रहे हैं। क्या निकाल रहे हैं, एफ वन। और एक बात ध्यान रखिए, एफ वन है, एफ वन से पहले एफ जीरो आता है। क्यों, वन से पहले क्या आता है, जीरो। देखिए ए वन होगा, ये जीरो होगा, ये टू होगा। क्रम से देखिए, इसका क्रम क्रम देखिए, सबसे पहले जीरो, फिर वन बीच में, टू उसके बाद वन किस में हो रहा है, ये वन कहाँ निकल रहा है, बीचों बीच में निकल रहा है, ठीक है। इसी तरीके से अब जब वो एफ वन, वन वाला जो एफ निकाले वन हो गया, तो अभी हमको एफ जीरो भी निकालना पड़ेगा। एफ जीरो किसको बोलते हैं, वन से पहले। देखिए ये हमारा एफ वन था तो ये एफ जीरो हो गया, उसके पहले, उसके क्या करना है, पहले जाना है। और एफ टू उसके बाद आएगा, उसके बाद आएगा, उसके बाद आएगा, तो मतलब ये हो जाएगा एफ टू चौदह। तो हम सभी लिख दें एफ जीरो हमारा ट्वेंटी वन, एफ टू आया हमारा कितना आया चौदह, ठीक है। तो ये किस लिए लिख रहे हैं आप, भागिएगा मत, ये किस लिए लिख रहे हैं, ये सूत्र में हमें काम पड़ेगा। F one, F zero, F two लिख दिया, ठीक है। अब हम जो एफ वन मेन, जो पहले हमें एफ वन निकालना है, मतलब एफ को निकालना है। अब एफ वन अगर हम निकाल लेते हैं ना, तो उसी के सीध पर हम जाएंगे वर्ग अंतराल पर। कौन से वर्ग अंतराल पर, तो हमारा वर्ग अंतराल इसको बोलते हैं, जो वर्ग होता है। वर्ग अंतराल कितना है, पैंतीस से पैंतालीस का है। किसका है, पैंतीस से पैंतालीस का। तो पैंतीस से पैंतालीस में हम दो चीज़ें ढूंढेंगे। देखिए ये जो नीचे होती है इसको निचली सीमा बोलते हैं। तो लो आपको पता होगा, लो, लो का मतलब काम, निम्न, ठीक है। इसको हम लोअर कर दें तो क्या होगा, निम्नतम होगा, निम्नतम। लो, लो से लोअर आप बोलते हैं कि लो एकदम बैटरी लो हो गई, बैटरी लो हो गई मतलब नीचे हो गई है, एकदम नीचे हो गई, खाली हो गई है, छोटे कम हो गई है। तो लो का मतलब निचली, नीचे कौन सा इसमें, क्या पैंतालीस नीचे है कि पैंतीस नीचे है, पैंतीस नीचे है ना। तो लो मतलब एल, इसमें हम एल ढूंढेंगे, एल हमारा हो जाएगा कितना, पैंतीस। इसको हम निम्नतम सीमा बोलते हैं, निचली सीमा, और ये उच्चतम सीमा मतलब ऊपरी सीमा होती है, ठीक है। तो यहाँ से हम एल निकाल लिए और एच इसके बीच में, एच का मतलब अब देखिए आप पैंतीस थे, यहाँ पर देखिए एक ऊंचाई है, यहाँ पर आप पैंतीस थे, अगर ऊपर बढ़ते गए संजोग से यहाँ पर कितना हो गया, पैंतालीस हो गए। तो देखिए इसमें ऊपर बढ़ रहे हैं मतलब एच बढ़ रहे हैं, इसका क्या है, ऊंचाई समझ लीजिए। एच का मतलब अपने दिमाग बैठाने के लिए मैं एच बोल रहा हूँ ऊंचाई के रूप में, बाकी इसका नाम काम अलग है। एच हम क्या बोलेंगे, ऊंचाई, मतलब पैंतीस से हम पैंतालीस पे पहुँचे तो इसके बीच का जो डिफरेंस होता है वही एच होता है। तो एच का मान हमारा कितना, पैंतीस पैंतालीस में कितना है, टेन आया। सारी चीज़ों को समझ गए हूँ, बस इतनी चीज़ों की हमें ज़रूरत है, बस यही चीज़ हमें याद इतना करना है कि कैसे कैसे निकलता है, ठीक है। इसका रिवीजन अभी हम कर देंगे एक बार फिर से, लेकिन एक बार फिर से ध्यान दीजिएगा कैसे कैसे इसको हम सबसे पहले हमें क्या ढूंढेंगे, एफ ढूंढेंगे। एफ ढूंढने का मतलब एफ वन है, क्योंकि वन लिखना तो जाता नहीं है, तो फिर भी इसमें तो गणित है, इसमें समझना। एफ वन ढूंढे तो उससे पहले जीरो आता है, तो एफ वन से पहले जीरो, और एफ वन के बाद एफ टू आता है। तो इसी तरीके तीनों ढूंढे। एफ वन के सीध पर ही जो वर्ग अंतराल आएगा, जो वर्ग अंतराल आएगा उसी को हम ले जाएंगे, और जो सबसे कम रहेगा उसको हम एल बोलेंगे, और एल के बाद इतना वो आगे बढ़ा, कितने बाद दस बढ़ा तो पैंतालीस हुआ, तो दस का एच हो गया। सूत्र देखिए कैसे बनता है, बहुलक का जो सूत्र होता है मतलब मोड, देखिए बहुलक, बहुलक के क्या बोलते हैं, मोड, ठीक है। ये मोड, मोड कैसे सूत्र इसका निकलेगा, सूत्र एकदम इजी है। सबसे पहले एल प्लस लगाइए, यहाँ ब्रैकेट में क्या करना है, एफ वन में एफ जीरो घटेगा। सोचिए यार, क्या वन में तो जीरो घटेगा, जीरो में तो वन घटेगा नहीं, दिमाग में लगे जीरो में तो वन घटेगा नहीं, इसलिए वन में जीरो घटाओ, मतलब वन में से या जीरो घटाया तो एफ तो लिखना ही पड़ेगा। एफ वन में एफ जीरो मतलब ज़्यादा में कम, वन क्या है ज़्यादा है, एफ जीरो क्या है कम है, एफ वन में एफ जीरो। तो इसी तरीके से आप इसमें भी लिख दिए एफ वन में एफ जीरो, दोनों जगह लिख दिए ना सूत्र बनने। तो यहाँ पर क्या करिए, दो गुना कर दीजिए एफ वन को बस, और यहाँ पर देखिए एफ वन भी लिख दिए, एफ जीरो लिख दिए, तो अब क्या करना है, माइनस में एफ टू लिखना है। एक बात ध्यान में रखना, अंदर ब्रैकेट के जितने भी चिन्ह रहेंगे सब माइनस में रहेंगे, बीचों बीच, यहाँ भी माइनस, यहाँ भी माइनस, यहाँ भी माइनस। अब गुणा में हमें क्या लिखना है, एच लिख देना है बस। इसी फार्मूले का यूज करके हम क्या करते हैं, चलते हैं सवाल के मानों को हर एक जगह पर प्लेस करते हैं। देखिए एल का मान है, एल हमारा कितना है, ऊपर देखते हैं पैंतीस प्लस एफ वन का मान कितना है, चौदह, सॉरी भूल गए, twenty one minus F zero का मान कितना है, एफ जीरो का मान कितना है, नहीं एफ वन का मान तेईस है, एफ वन का मान तेईस है और एफ जीरो का मान ट्वेंटी वन है, और उसके बाद सेम वही आपका twenty three minus twenty one और इसका दो गुना करना है, इसका क्या करना है, दो गुना दो से गुणा एफ वन में, और माइनस जब जीरो एफ टू अब लिखना है, एफ टू हमारा कितना है, फोर्टीन है। और इसको एक एक स्टेप कैसे हल करेंगे, यही चीज़ आपको ध्यान देना है। देखिए कैसे इसको हल करना है। हल करने से पहले हमें क्या करना है कि हमें पहले गुणा ही हल करेंगे। पैंतीस को ऐसे ही लिख दीजिए, तेईस को आप ऐसे लिखिए, ऐसे पड़े रहने दीजिए, तेईस दूना छियासठ हो जाएगा, दो यहाँ छः, दो दूना चार, सॉरी छियालीस भूल गए, तेईस दूना मतलब तेईस का दोनों दुगना कर लिए तो हमारा छियालीस हो गया। और इन दोनों को जोड़ लीजिए क्योंकि ये भी माइनस में ये भी माइनस जुड़ जाएगा, तो चार दो पाँच और दो तीन पैंतीस हो गया, चौबीस वो सॉरी चौदह और इक्कीस हमारा हो गया पैंतीस। अब इसको ब्रैकेट बन के एच का मान हम यहाँ पर रखे नहीं थे, एच का मान हमारा टेन था, इसको हम टेन रखे नहीं तो यहाँ पर टेन लिख दिए। अब ब्रैकेट को अब हम हल करेंगे, पहले क्या करना है, गुणा को हल करना है और इन दोनों को जोड़ लेना है, इनको गुणा करना है, इनको जोड़ लेना है इस तरीके के लिए। अब कोई दिक्कत नहीं है, पैंतीस को पैंतीस ही रहने दीजिए। और यहाँ पर देखिए ट्वेंटी वन मतलब तेईस में अगर इक्कीस घटाते हैं तो हमारा कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। और छियालीस में अगर पैंतीस घटाते हैं तो पैंतीस में पाँच बचा इधर, छः पाँच ग्यारह बच गया और गुणा दस बच गया, ठीक है। तो ये पैंतीस आपका इतना बच गया है। और अब क्या करना है इसमें, ये कोई इससे अगर ये कटे ये कटे कोई कटे तो काट दीजिए, नहीं कट रहा है तो ऊपर ऊपर का एक देखिए, ऊपर ऊपर का गुणा नीचे नीचे का गुणा सीधा सीधे पर हो जाता है। तो पैंतीस ऐसे ही रहने दीजिए, बीस हो जाएगा, दस दूना और ग्यारह हो जाएगा। ग्यारह और बीस का जब हम भाग करेंगे तो पैंतीस ऐसे ही रहने दीजिए, बीस भागे ग्यारह है, बीस बीस में ग्यारह का पहाड़ा पड़ेंगे तो ग्यारह इक्कम ग्यारह, फिर ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, ग्यारह इक्कम ग्यारह। और इसको अगर हम जोड़ देते हैं तो हमारा हो जाता है कितना, इसको अगर हम जोड़ देते हैं तो हमारा हो जाएगा, देखिए पैंतीस ही है, एक ही है तो पैंतीस एक छत्तीस और ये हो गया पैंतीस एक छत्तीस को जोड़ने का यहाँ पर काटने का नियम नहीं, इसको ऐसे हम काटे नहीं काटा तो क्या करें, तो हम इसको गुणा कर दिए, बीस में हम ग्यारह का पहाड़ा पढ़ लिए, भाग कर लिए, ग्यारह बीस भाग ग्यारह कर लिए और भरने पर हमारा इतना आ गया और इसको हम पैंतीस में जोड़ दिए तो हमारा उत्तर आ गया, ठीक है। और तो इस तरीके से हमने इसको हल कर लिया। तो आपको पता होना चाहिए, सूत्र आपको ये याद होना चाहिए और साथ ही साथ हमारा एफ पहले मानना है एफ वन और उसके पहले एफ जीरो, उसके बाद एफ टू। तो इस तरीके से बहुलक ये था, बहुलक में हम इतना बताए। अगर आपको अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए, कमेंट भी कर दीजिएगा अच्छी तरीके से, लाइक जरूर करना। अगर देख चुके हैं तो लाइक करिए, डिसलाइक करिए, जरूर करिए, कमेंट अच्छा करिए बुरा करिए लेकिन जरूर करिए, वैसे छोड़कर मत जाइए। और चैनल को सब्सक्राइब भी करते जाइए, आपको अच्छी अच्छी वीडियो हम लेकर आएंगे। ये बहुलक है, नेक्स्ट वीडियो माध्यिका होगी, माध्यिका भी आप देखने के लिए चैनल पर रहिए। माध्यिका समांतर माध्य मैं डाल चुका हूँ, समांतर माध्य, माध्यिका, माध्यक यानी बहु माध्यिका हम अब देंगे, तीनों में से आपको आराम से मिलेगा, चार चार नंबर तो पक्का ही मिलेगा सभी, ठीक है। चलिए देखते हैं। और हिंदी की भी क्लास लगी है, सभी क्लास चैनल के नीचे प्ले लिस्ट में है, डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजिएगा। ओके, चलते हैं, मैं संतोष कुमार पटेल आपसे लेते हैं विदा, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, good bye and good luck. आपका अच्छे से परीक्षा हो और अच्छे से पढ़ें। ओके, धन्यवाद।